नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, अगर आप contact form 7 यूज़ करते हैं और आप जैसे यूज़ करते हैं तो कोई आपके पेज में आके फॉर्म भरता है तो उसकी ईमेल और phone number अगर आपको रिसीव नहीं होता है तो इस वीडियो को फर्स्ट से लेकर एंड तक देखिए, क्योंकि अगर आप इस वीडियो को आज नहीं देखोगे तो आपकी जो ईमेल और जो आपके जो कस्टमर है उनकी phone number अगर आपको रिसीव नहीं होता है तो आप ये वीडियो मिस मत कीजिएगा, इस वीडियो को देखिए, ठीक है। मैं स्टार्टिंग से ही बताऊंगा। हम लोग क्या करते हैं कि Contact Form 7 को प्लगइन को एक्टिवेट करते हैं और उसके बाद अपना पेजेस में जो लैंडिंग पेज आप बनाते हैं, ठीक है, उसमें हम Contact Form 7 लगाते हैं और फिर हम सोचते हैं कि हमें लीड क्यों नहीं आ रही है, ठीक है। कोई फॉर्म भरिएगा तो आपको क्या है कि फ़ोन और फ़ोन का नंबर और ईमेल आपको रिसीव नहीं होता है, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ता है कि सेटिंग करनी पड़ती है, ठीक है। जैसे हम Contact Form 7 को एक्टिवेट करते हैं, प्लगइन को इंस्टॉल करते हैं, उसके बाद तो आपको वहाँ पे सेटिंग में जाना पड़ता है और सेटिंग में जाने के बाद वहाँ पे कुछ थोड़ा सा कुछ सेटिंग करनी पड़ती है, तब जाके हम उनका ईमेल और phone number receive होता है, ठीक है। तो हम शुरू से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, प्लगइन को इंस्टॉल करेंगे, ठीक है। तो आपको WordPress को ओपन करना है और ओपन लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद प्लगइन से आना है, उसके बाद ऐड न्यू प्लगइन करना है और ऐड न्यू प्लगइन के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है Contact Form 7, ठीक है, Contact Form 7, ठीक है। अब यहाँ पे Contact Form 7 आ गया। अब आपको यहाँ पे इनसे इंस्टॉल करना है और इंस्टॉल जब हो जाएगा तो फिर एक्टिवेट करना है और एक्टिवेट होने के बाद ठीक हो गया। अब मैं यहाँ इसे एक्टिवेट करता हूँ और एक्टिवेट करने के बाद हम इसके सेटिंग में जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे Contact Form 7 हमारा, ठीक है, एक्टिवेट हो गया है। अब हमें इस पर सेटिंग में जाना है और सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे कॉन्टैक्ट फॉर्म, ठीक है, आप यहाँ पे और भी Contact Form 7 को ऐड कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे कोड है, इस कोड को हमें उठाना पड़ता है। तो मैं यहाँ पे दूसरा एक पेज भी ओपन करके दिखा देता हूँ आपको, ठीक है। यहाँ पे मैं न्यू पेज करता हूँ, इसे न्यू टैब में ओपन करता हूँ और यहाँ पे, ठीक है, तो यहाँ भी मैं काम इधर भी इसे एडिट करता हूँ मैं, ठीक है। अब यहाँ पे आपको कॉन्टैक्ट फॉर्म में, ठीक है, अगर आपके इसमें नंबर नहीं है तो आप यहाँ पे नंबर उठा सकते हैं यहाँ से, ठीक है। अगर आपको ईमेल चाहिए तो ईमेल यहाँ से आप लगा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे ईमेल है, सब्जेक्ट है, और अगर हम सब्जेक्ट को यहाँ से हटा देते हैं तो मैं इस वाले लेवल को हटा देते हैं, यहाँ पे लिखता हूँ फ़ोन, ठीक है, इंटर करता हूँ और यहाँ पे आपको नंबर पे क्लिक करना है। तो ये सब चीज़ें यहाँ से ठीक है, यहाँ पे इंसर्ट टैग करना है आपको, ठीक है। अब हमारा फॉर्म में नंबर का ऑप्शन भी आ जाएगा, ठीक है, लेकिन हमें इसमें सेटिंग करनी पड़ती है, तब जाके हमें उस बंदे का ईमेल और आ, उनका नंबर हमें रिसीव होता है, ठीक है। तो यहाँ से मैं एडिट विथ एलिमेंटर करता हूँ एलिमेंटर कैनवस करता हूँ और एडिट विथ एलिमेंटर, ठीक है। मैं आपको इस वीडियो में ये भी बताऊंगा कि contact form 7 आपको कैसे यूज़ करना है, ठीक है। जो ये कोड होता है हमें, ये हमें कहाँ पे पेस्ट करना होता है, ठीक है। तो जिन लोगों ने अभी एलिमेंटर अभी एक्टिवेट नहीं किया प्लगइन्स को, वो एक्टिवेट कीजिए, क्योंकि एलिमेंटर से आप जो आप चाहते हैं, जैसे आप चाहते हैं वैसे ही आप लैंडिंग पेज कर सकते हो, बना सकते हो, अपना होम पेज भी डिज़ाइन कर सकते हो आप, ठीक है। तो अभी यहाँ पे ओपन हो रहा है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आपको करनी है और यहाँ पे आपको जब एडिट करोगे तो यहाँ पे आपको सेव करना है और सेव करने के बाद हमें आना है मेल में, ठीक है। अब यहाँ पे हमें सेटिंग करनी पड़ती है, ठीक है। अब यहाँ पे सबसे पहले आपको ईमेल डालनी पड़ती है, जो आपकी अपनी जीमेल आईडी है, ठीक है, वो आप यहाँ पे डाल दीजिए, ठीक है। और यहाँ पे फ्रॉम, ये इसको आप बिल्कुल भी एडिट आपको नहीं करना है। इसके मतलब है कि WordPress आपको जो जिनको मेल भेज रहा है WordPress के द्वारा भेजा जा रहा है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आपको यहाँ पे नहीं करनी है, यहाँ पे आपको अपनी ईमेल आईडी डालनी है, हो गया। अब आते हैं हम यहाँ पे, ठीक है, यहीं पे मेन होता है, हमें यहीं पे सेटिंग करनी होती है। यहीं से आपको ईमेल और phone number, phone number receive होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ से न्यू टैब हम ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ से आपको शॉर्ट कोड उठाना पड़ता है। यहाँ नीचे ये दिखे आया शॉर्ट कोड, ठीक है। अब अगर आपके इसमें ये नहीं आ रहा है तो आप एलिमेंटर को यूज कीजिए, प्लगइन को एक्टिवेट कीजिए। और जब आप एलिमेंटर को एक्टिवेट करोगे तो पेज को आपको एडिट विद एलिमेंटर करना होता है। और यहाँ से इसको हम यहाँ उठा लेते हैं और यहाँ पे हमें कोड, ये वाला कोड डालना पड़ता है, ये वाला, ठीक है। मैं इसे डाल के देख लेता हूँ, कॉपी, और नेक्स्ट टाइम में आपको कोड डालना है, ठीक है। आ गया फॉर्म, ठीक है। अब ये डिज़ाइन नहीं किया हुआ मैंने, आप डिज़ाइन कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे वीडियो बनाई हुई है, आप वीडियो को देख लीजिए और ठीक है, बहुत सारी वीडियो है, तो आप यहाँ से वीडियो देख लीजिए, आपको पता लग जाएगा, ठीक है। ठीक है, तो ये सब चीज़ें आपको यहाँ से करनी है। अब यहाँ पे क्या करना है वो अब मैं आपको बताऊँगा, ठीक है। अब आपको ये यहाँ से हटा देना है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे लिखना है नाम, ठीक है, उसके बाद फ़ोन और उसके बाद ईमेल। ये सब चीज़ें आपको यहाँ पे सबसे पहले करना है, ठीक है। इसके बाद नाम के बाद आपको क्या करना है, यहाँ से ये उठाना है ऊपर, आपको दिख रहा है ऊपर ये, ये आपको कॉपी करना है यहाँ से और यहाँ पे उठा देना है, ठीक है। अब आया था इसका नंबर, अब आपको ये नंबर यहाँ से कॉपी करना है, यहाँ पे डाल देना है आपको, ठीक है। और योर ईमेल ये कॉपी करना है, यहाँ पे डाल देना है। बस ये चीज़ आपको यहाँ पे तीन चीज़ें आपको करना है। अब आपको यहाँ पे एक इंटर करना है, उसके बाद आपके नीचे जो सब्जेक्ट आपने डाला हुआ था, ठीक है, या या मैसेज या सब्जेक्ट जो भी आपने किया हुआ था, तो यहाँ पे आपको लिखना है सब्जेक्ट, ठीक है, स्पेस, और यहाँ से आपको ये वाला भी यहाँ से कॉपी करना है, ठीक है। मैंने कॉपी किया और यहाँ पे पेस्ट कर देना है। बस इतना सा काम आपको करना है। उसके बाद उस बंदे का आपको नाम, phone number, ईमेल और जो मैसेज करेंगे वो आपको रिसीव हो जाएगा, ठीक है। अगर आप यहाँ पे इस सेटिंग को नहीं करोगे तो आपको जो बंदा फॉर्म भरेगा उसका आपको ईमेल, phone number और ये क्या बोलते हैं इसे, नाम, ये कभी भी आपको रिसीव नहीं होगा, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आपको यहाँ पे सेटिंग करनी है और सेटिंग करने के बाद यहाँ पे आपको सेव कर देना है, ठीक है। ठीक है, हो गया सेव। अगर आप चाहते हैं कि उस बंदे को भी मैसेज चल जाएगा, अगर वो फॉर्म भरे तो उसको भी जीमेल में वहाँ से आपको फॉरवर्ड मैसेज चले जाएगा। फॉरवर्ड मैसेज का मतलब जैसे उसने आपको मैसेज किया, आपको आपके पेज में आके कॉन्टैक्ट फॉर्म आपको सेंड किया उसने फॉर्म, ठीक है, और उसको भी वहाँ पे रिसीव मैसेज चल जाएगा, ठीक है। तो उसके लिए आप यहाँ पे आपको यूज़ मेल करना पड़ता है, मतलब उसको थैंक यू का मैसेज चले जाए, ठीक है। तो ये सब दोस्तों ये मैं दूसरी वीडियो में बताऊंगा, ये वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएगी, तो इस वीडियो में मैं इसके लिए मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा कि अगर कोई फॉर्म भरेगा तो उसको भी थैंक यू मैसेज चले जाएगा, ठीक है। क्योंकि जब वो थैंक यू से थैंक यू मैसेज चले जाएगा तो उसे भी वहाँ पे कंफर्म करना पड़ता है, ठीक है, कि उसने फॉर्म भरा या ना भरा, ठीक है। कभी क्या होता है कि हम लैंडिंग पे जाते हैं, फॉर्म भरते हैं, हमें वहाँ से कंफर्मेशन नहीं आता कि हमें फॉर्म भरा या नहीं भरा, ठीक है। तो ये सब चीज़ें मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। इसके बाद मैं अब सेकंड वीडियो बनाऊंगा, उस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कंफर्मेशन जो मैसेज हमें रिसीव होता है वो कैसे होता है, ठीक है। तो इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि अगर कोई आपके लैंडिंग पेज में या आपके जो आपके होम पेज होता है उसमें कोई जहाँ पे भी आपने फॉर्म लगाया हुआ, अगर कोई फॉर्म भरेगा तो आपको वहाँ पे उसका नाम, उसका ईमेल और उसका नंबर और उसका मैसेज कैसे आपको रिसीव होगा, ठीक है। तो ये सेटिंग आपको यहाँ पे करनी है। और लास्ट में एक चीज़ और आपसे मैं कहना चाहूँगा, अगर आप मेरे चैनल पे नए हो और आपने अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और आगे आपको अगर कुछ भी और कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमें मेल कर सकते हैं और भी बाकी यहाँ पे वीडियोस आप देख सकते हैं। और फिर दोस्तों फिर मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।